कि अग्यों कि एंग्लिस क्रामर की जो शिरीज थी वहां पर टॉपिक हमारा चल रहा था प्रीपोजिशन का जो इसकी एक फर्स्ट वीडियो है तो वह अगर किसी ने दिने के श्टार्टिंग महां से करिएगा यह सैकेंड वीडियो में कुछ प्रीपोजिशन साम आपको और कराने जा रहे हैं अब देखिए जो फर्स्ट पर उसमें रूल नंबर फोर तक आये थे और यहां पर सैकेंड वीडियो में तो में हमारा टॉपिक यही है कि प्रीपोजिशन किस तरह से हमें कह में भी देख तुके होंगे बट वहां पे इनका परपज कुछ अलग था ठीक है इनका सैंस कुछ अलग था मीनिंग अलग था अब यहां पर आप देखोगे तो यहां पे इनका इन और एट इसका जो यूज करना है हमें तो यह होता है विफोर प्लेश से पहले इन और एट का यूज करते हैं कि अब जैसे माल लीजे आप से पूछा वेर डू यू लिव तो आपका रिप्लाई क्या होता आई लिव इन डेलाई आई लिव इन कानपूर आई लिव इन लखनव ठीक है तो यहां पे हम किसका यूज कर रहे हैं इनका यूज करते हैं ओके तो अब इनका कॉमन यूज है कि आप में यह सुना हुआ है और यहां पे क्या है आपका एट का यूज है प्लेश से पहले तो एकदम से डाउट में आता है कि यह कहां पे करेंगे तो अगर आप लोवर क्लासिज में चले हैं किसी ने इससे पढ़ा हो जी का बहूत कॉमन था सब करासिज में तो वहां पर एका था शन्टेंस आता था गांधीजी­ वाजबॉन इन गुजराथ MA पोरवंदर कुछ याद याद आया होगा गांधीजी वाजबॉन इन गुझराथ AT PORWANDAR तो गुज़रास से पहले इन आया था और PORWANDAR से पहले क्या आया था आपका AT आया था ठीक है तो अब देखिए इनका यूज जो big places है वहाँ पे इनका यूज हो का और जो small places है वहाँ पे आप किसे इनका यूज करेंगे एड का यूज़ करेंगे ठीक है तो यहां पर आप ऐसे लिख सकते हैं इसको जैसे सिटी है कि इस्टेट है कि एड कंट्री कि यहां पर आपको इसका यूज़ करेंगे कि और आपको आपको करेंगे आप विलेज में कर सकते हैं ठीक है टाउन में कर सकते हैं कि जैसे यहां पर फिर से आप तुनिये गांधी जी बाज बॉन इन गुजराथ एक और बंदर तो इन और एक काई एक साथ में आघी है ठीक है जब दो प्लेसिज होंगे तो वहां पर आपको इन और एट मतलब बीग और हैं इसमाल प्लेसिज में क्या करना है प्लासिफाई कर लेना है तो आपको क्या होगा इन और एड का यूज़ आ जाएगा ठीक है अब सिंगिल प्लेस की बात होती है अब जैसे सपोज है एक और अजहां पर तुनिए जैसे हम है लकनब में है तो हम क्या बताएंगे कि लटनों में हैं विकास नगर में हैं ठीक है तो क्या होगा लखनाऊ हमारा क्या हो गया तो city में हमने क्या लगा दिया खर्सक्राइब ऑस लगा दियाा है तो इस तरह से आपको यहां पर क्या कaremos हमेशा यह देख न है कि हम हम किसका यूज करेंगे आप देखिए वहां पर इन मसूरी नहीं आएगा, तो यह चीज आपको यहां पर हमेशा लेखके चलर दों कि जो हुआ अला के I'm Mac and Wikya करेंगे और इसके बाद देखिए एक आता है आपका विज के दो यूज है है देखिए एक तो यह बड़ आपने चाहिए उपसे पड़ा होगा तो इसमें क्या होता है सिंपल है कि कि ही गोज है कि तो इस्कूल तो यहां पर हमने विज का यूज कर दिया यह पामाल यूज है जो हम शुरू से देखते आ रहा है अब वो दूसरा इसका पहां पर होता है इसका यूज करते हैं लोग विफूर कर इंस््टूमेंट कि इंस्टूमेंट इसका यूज किया जाता है अब बात आती की इंस्टूमेंट क्या है इंस्टूमेंट कोई जिससे हम अधर वर्क परफॉर्म करते हैं तो उसको हम लोग क्या कहते हैं इंस्टुमेंट कहते हैं तो यहां पर हमने बोला विफोर इंस्टुमेंट है तो वहां पर क्या जाएगा आपका हमेशा विद का यूज करेंगे अब इंस्टुमेंट में समझ यह सपोर्ज यह पैन तो यहां पर समझने जो पैन वोभी इस्टूमएंट दिश्टेंग से हैं यह फूरे वोग वह इस बन्स क्या है सिटिक क्या इस्टूमेंट गोट क्या है इस गुच्ञत सो हैं इस्टूमेंट यह इस तरह से मतलब जो इस तो यह इस तरह के आपके क्या है ऐसे कोई भी ऑब्जेक्ट है जिससे हम अधर वर्क परफॉर्म करते हैं तो उसको इंस्टूमेंट से पहले हमेशा किसका यूज करते हैं इतना आपको सेंस होना चाहिए इस लेविल पर आके कौन-कौन से इंस्टूमेंट है अब एक एक्जाम्पल देखिए यह वी कन्फ्यूजन वाला है जो आपके एक्जामिनेशन में हमेशा संटैंस आता है वो बता रहे हैं अब जैसे यह पैन है तो हमने लिखा है राइट यूर रोल नमबर और यहां पर लिखा है अबने पैन ठीक है अब इसी संटैंस को देखिए राइट यूर रोल नमबर और यहां पर हमने लिख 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 पा आपका इन्क है तो आप को नहीं है तो यहां पर कोई दिखकत नहीं है यहां पर आपCs इससे पहले हमेशा यहां पर इन आता है और यह वाला जो आपका sentence है यह most important sentence है कहीं जगह में यह वाला sentence आपको मिलेगा इन लिख्खा होगा और यहां पे आपको क्या फिल करना है इन, इन का आप यहां पे यूज करेंगे, तो इस तरह से यह difference होते हैं, तो दिखरा होगा आपको की बहुत छोटे-छोटे difference है, केवल आपको with और in, इसमें केवल यह तो देखना है, तो instrument होँगे तो वहां पे दो म लगा नहीं है, लेकिन यह unique sentence है, इसको जैसे previous वीडियो में हमने गुड़ बताया था कि गुड़ के साथ में add time होता है, तो वह वहां एक unique sentence है, तो वहां एक unique sentence है, तो unique इसलिए करवाते जा रहे हैं कि examinations में यह आपको हमेशा मिलेंगे sentence, okay, देखिए, besides, एक है besides, और एक होता है, निया, ठीक, इसमें देखिए कि यह वाला जो एक word हमने यहां पर दिया हुआ है, ठीक है, यह word, sick, इस word का कोई भी link नहीं है, यह अलग है, और यह किलकुल अलग है, इस पेलिंग देखिए के आपको नज़रा है, यह besides है, यह besides के वर एस या, एक है, इस का difference है, और कोई नहीं है, तो यह होई नहीं सकते, क्योंकि यह prepositions है, ठीक है, यह एक अलग word है, इसका means होता है, इन addition to, इन addition to, यह दोनों जो बर्ड हैं, यह same है, यह है beside और यह है near, तो near आपने पढ़ हुआ है, बढ़ यह भी आपको पता है कि beside है, और यह भी पता है near, near भी इस क्या होता है, पास, निकट बहुत ही हमारे पास में है, लेकिन इसमें और इसमें difference क्या है, यह no distance है, और अगर यहाँ पे आते हैं हम लोग, तो यहाँ पे आपका हो गया walking distance, तो अगर कोई भी place, walking distance पे है, तो वहाँ पे आपको यूज करना होगा, क्या near और no distance है, तो वहाँ पे हम क्या यूज करेंगे, beside, ठीक है, तो यह इसमें difference है, और यह बढ़ तो बिल्कुल ही different है, इससे हमारा beside का कोई भी link नहीं है, अब इसके आपिल देश लीजिए तीनों के, besides a pen, I want a book, ठीक है, अगर यह बढ़ यूज ना भी करें, आज सू तो भी कोई नहीं है, क्योंकि in addition to, तो यहाँ पे आपका यह आता है, कि besides a pen, I want a book also, इसका मीन यह हुआ कि, pen के अलावा, अतिरिक, I want a book, मुझे एक book भी चाहिए, मतलब addition to का मतलब है, मुझे बोथ चाहिए, क्या चाहिए, book भी चाहिए, and pen भी चाहिए, तो ऐसी condition में हम किसका यूज करते हैं, besides का यूज करते हैं, ठीक है, अच्छा, अब इसके बाद आता है, besides का example देखिए, he sat beside me, अब इसके हिंदी समझे, he sat beside me, वह मेरे पास बैठा, तो मेरे पास बैठा का मतलब क्या हुआ, कि बिल्कुल मेरे close में आके बैठा हुआ है, तो यहां पर क्या हो गया, no distance हो गया, तो यहां पर हम किसका यूज करेंगे, besides का यूज करेंगे, ओके, अब इसके बाद आते हैं, नियर पर आते हैं, तो यह हमने बताया था, कि यह प्लेस में आएगा, तो प्लेस कोई भी होगा, तो वहां पर अगर walking distance है, तो walking distance में क्या लगाएंगे, नियर लगा देंगे, ठीक है, अब जैसे मान लीजे, हमने कहा की, आई लिव, नियर, तो मार्केट, मार्केट के पास रहता हूँ, तो यहां पर पास का मतलब है, कि मार्केट और मेरा जो रेजिदेंस है, उसमें एक walking distance है, कि walking distance में मेरा घर है, वहां पर हम easily आ सकते हैं, तो यह तीरो में difference है, यह बिल्कुल different word हो गया, ठीक है, और यह वाला क्या हो गया, no distance है, कोई चीज बिल्कुल very close में है, तो वहां पर हम लोग क्या कर देंगे, beside, अब जैसे यह है कि, her room is beside the kitchen, her room is beside the kitchen, तो इसका मतलब क्या है, कि उसका room kitchen के पास है, तो पास यहां से क्या हो गया, बिल्कुल close है, room और kitchen एक साथ ही लगे हुए, दोनों क्या, जो बॉल है, वो क्या होगे, same होगे, her room is beside the kitchen, and यह होगे, I live near the market, ठीक है, I live near Sanai guest house, I live near KK Palace, तो यहां पर क्या होगे है, walking distance पर तो वहां किसका यूज करेंगे, near का यूज करेंगे, तो इस तरह से आपको फिर से हम बता रहा है कि आप को क्या करना है, कि आप पूरा एक notes बनाएगे, फर्स्ट वीडियो में भी हमने आपको यह बताया कि notes बनाते जाएगे अपने हाँ से, वो ज्यादा आपको learn होता चला जाएगा, और डेली इसकी practice करेंगे, एक बबार में ही सारे pre-position mind में अपने आप set हो जाएगे, and pause the video and note it down, okay?